jocial Verification को लेके जो मैंने एक वीडियो बनाया था उसमें दो सवाल आया है। पहला सवाल, jocial को कैसे पता चलेगा कि ऐसे बंदे ओरिजिनल में है या नहीं जिसके नाम से jocial अकाउंट खोला गया है। दूसरा सवाल ये कि jocial को कैसे पता चलेगा कि एक बंदे के नाम से दो फेसबुक अकाउंट है। उसका पहला सवाल का जवाब ये कि ये नहीं कि jocial को कैसे पता चलेगा, ये ऑलरेडी jocial को पता चल चुका है, इसीलिए ये अनाउंसमेंट जो jocial खोलते ही आजकल आ रहा है आपके jocial अकाउंट में, इसीलिए ये अनाउंसमेंट है। उस अनाउंसमेंट में पूरा लिखा हुआ है कि 70 टू 80% फेक अकाउंट है उसमें, और वो फेक अकाउंट ऑलरेडी डिटेक्ट हो चुका। अभी उसका काम है फेक अकाउंट कौन सा है वो निकाल लेना। अब उसके लिए लेकिन मेरे आइडिया के हिसाब से वो एक ऐसा ऐप डेवलप करेगा, अपने ऐप में ऐसा एक सेक्टर डेवलप करेगा जिससे वो एक आईडी प्रूफ और एक एड्रेस प्रूफ दोनों मांगेगा। और उसके लिए जिसने ऑलरेडी वो फेक अकाउंट खोला हुआ है अभी वो अपना आईडी प्रूफ या एड्रेस प्रूफ वहाँ नहीं दे पाएगा। अगर वो नहीं दे पाएगा तो उसका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा उसमें। तो ये पहला सवाल का जवाब, वो आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ अपलोड कर, करके jocial प्रूफ कर लेगा कि वो जो पर्सन के नाम से अकाउंट खोला गया है वो ओरिजिनली है या नहीं। ये दूसरी बात ये कि फेसबुक में एक ही पर्सन के नाम से दो अकाउंट है, वो jocial कैसे पता लगा, लगाएगा? उसका जवाब ये है कि jocial को कोई गरज नहीं कि आप किस अकाउंट, आपका कितना फेसबुक अकाउंट है। फेसबुक से jocial को कुछ नहीं करना, आपका चाहे 10 भी अकाउंट हो jocial को उसके साथ कुछ नहीं करना। jocial को सिर्फ इतना मतलब है कि आप जिस अकाउंट से jocial का एड शेयर कर रहे हैं वो, वो अकाउंट एक्टिव है कि नहीं। उसके बारे में मैंने रोबोटिक अकाउंट पहले बोला, उस jocial Verification वीडियो में आप वहाँ जाके देख लीजिए। तो jocial को इतना मतलब है कि आप जिस अकाउंट से एड शेयर कर रहे हैं वो अकाउंट एक्टिव कितना रहता है। मतलब सिर्फ आप वो अकाउंट खोलते हैं और उसे, उसे एड शेयर करते हैं, फिर लॉग आउट कर देते हैं या वो दूसरा कोई काम उस अकाउंट से नहीं होता, तो jocial को प्रॉब्लम है। अगर आपके नाम से 10 अकाउंट है और आपने, आप सब अकाउंट में एक्टिव है, उससे आप वीडियो भी देखते हैं, दूसरे के पोस्ट के को लाइक भी करते हैं, वहाँ अपना पोस्ट शेयर भी करते हैं सारे अकाउंट से, तो jocial को कोई प्रॉब्लम नहीं उससे। तो अगर आपका 10 भी अकाउंट हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर अगर कोई डुप्लीकेट अकाउंट खोल के jocial का एड शेयर किया लेकिन, अ, कुछ और वक्त आप उस एड, अ, अकाउंट से एक्टिव नहीं रहते हैं तो jocial आपके अकाउंट को ब्लॉक कर देगा। तो ये दोनों बात जो मैं बता रहा हूँ ये मेरे आइडिया के हिसाब से, और यही एक तरीका है कि, अ, jocial इन अकाउंट को वेरीफाई कर पाए। हो सकता है मैं गलत भी हो सकता हूँ, हो सकता है कि जो मैं कह रहा हूँ वो ना हो, कुछ और हो, तो वो भी मुझे नहीं पता, लेकिन ये मैं अपने आइडिया के हिसाब से बोल रहा हूँ।